तो दोस्तो आज अगस्त की बारां तारिक है और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ही खुश्बूदार इस बल्बस फ्लारिंग प्लांट के बारे में रजनी गंधा या ट्यूब रोस के बारे में ये जो आप मेरा प्लांट देख रहे हैं इसको मैंने बल्ब से ग्रो किया था लगबग इस पौदे को ग्रो किये हुए तीन से साड़े तीन महीने हो चुकी है और उस समय मैंने आपके साथ इस वीडियो को शेयर भी किया था कि इस तरह से इस प्लांट को बल्ब से ग्रो किया जाता है इनके बल्ब को ग्रो करने के लिए मैंने इस तरह से 10 से 12 इंच के गमले का इस्तमाल किया था और जो मिट्टी का इस्तमाल किया था उसके अंदर 60% सिक्स्टी परसेंट जो है वो सैंडी सॉयल और 40% जो है वो कमपोस्ट या खाड का इस्तमाल किया था जिसके अंदर मैंने काउडंग मैन्नियोर का यूज किया था हाला कि इन पौदों को अच्छी फ्लारिंग के लिए इनके बल्ब्स को अच्छी फ्लारिंग के लिए जएदा हैवी नाइट्रोजन नहीं चाहिए होती लेकिन उस समय पर इनका ग्रोइंग सीजन था और ये जो प्लांट है एक चीज़ मैं यहां पर क्लीर करना चाहता हूँ इनको लगभग 100 से 120 दिन तीन से चार महीने का समय लगता है अपने बल्ब्स से फ्लारिंग तक आने का और ये समर ग्रोइंग रहते हैं समर सीजन जो गर्मी का मौसम रहता है इनको पसंद रहता है सर्दी के मौसम में ये बिल्कुल अडोर्मेंट या रैस्ट के समय पर रहते हैं इसलिए अच्छी फ्लारिंग लेने के लिए इन प्लांट्स को या इनके बल्ब्स को जब ग्रो कियाता है उस समय मार्च या एपरल का सीजन रहना चाहिए जब गर्मी की शुरुआत होती है थोड़ा टेंप्रेचर जो है वो 25 से 30 दिगरी के बीच में रहना स्टार्ट होता है और जब पूरी धूप तेज होने लगती है टेंप्रेचर 40-45 दिगरी के पास पहुंचने लगता है उस समय पर इन प्लांट्स को सैमी शेड देना पड़ता है हलकी सी मिट्टी में नमी इन बल्ब्स को पसंद रहती है मोसली जो बल्बस पौद रहते हैं मैं आपके साथ शेयर करता हूँ उनको ड्राइस पसंद रहती है लेकिन ये ऐसे बल्बस पौदे हैं जिनको हलकी सी मिट्टी में नमी मिलने से ये बहुत अतेजी से ग्रोट करते है बस शर्त ये कि जो इनकी मिट्टी है वो वैल ड्रेंट रहनी चाहिए क्योंकि ये जो फ्लार्ज हैं या इन मेंसे जो फ्लार्ज या स्टोक निकलने वाले हैं जो निकल कराते हैं उनका cut flowers के तोर पर यूज किया जाता है उनका जो यूज है वो बुके में किया जाता है तो ये खुश्बूदार रहते हैं इसलिए जब इनके जो stock हैं या flowers हैं वो निकलने start होते हैं उस समय पर इन plants को semi shade दिया जाता है ताकि उनकी जो life है वो लंबी रहे या cut करके उनको पानी में place किया जाता है जिससे वो बहुत लंबे समय तक fresh रहते हैं अभी क्योंकि हमारे यहाँ पर monson का season है और कह सकता हूं कि इनका जो flooring season है वो बहुत pass है monson के just बाद ये plants जो हैं वो flooring करने लगते हैं इनको थोड़ा सा moderate जो temperature है वो पसंद रहता है flooring के लिए तो अभी इस plant को मैं जो fertilizer है वो feed करूँगा ताकि इनके जो stocks हैं वो थोड़ी जल्दी निकल कर आएं और अच्छे से जो flooring हैं वो भी develop हो अच्छी flooring के लिए इन plants को जो बार बार reporting है वो पसंद नहीं रहती है अगर आपने हलाकी अभी तक इनके bulbs को grow नहीं किया इस season में तो अभी आप अगर इनके bulbs को grow करेंगे तो वो इस साल बहुत मुश्किल रहेगा आपको flowers दे पाएं सिर्फ आप एक परपस से अगर आप इनके bulbs को आपके पास एक या दो छोटे bulbs हैं उनको आप multiply करना चाहते हैं या उनका size increase करना चाहते हैं तो उनको आप इस समय पर report कर दीजिए उनका धीरे धीरे time के साथ है जो size increase होने लगेगा और वो multiply होने लगेंगे reporting इन bulbs की root bound होने पर की जाती है तो चलिए जल्दी से अब इस plant को fertilize करते हैं और आने वाले मौसम में अब क्योंकि temperature थोड़ा सा down होने लगा और humidity हाई होने लगी है तो आने वाले मौसम में इस plant को मैं पूरी धूप में place करने वाला हूँ इन में से जल्दी से जो flowers हैं वो निकलना start हो fertilizer के तोर पर आज मैं जो इस plant को feed करने वाला हूँ वो इस तरह से single super phosphate है क्योंकि इस पौदे में nitrogen already बहुत हाई है आप इसकी growth से idea लगा सकते हैं और इनको flowering के लिए nitrogen नहीं चाहिए होती इसलिए आपके पास अगर single super phosphate ना हो ये quick release होता है बहुत जल्दी इसका जो result है वो plants में मिलता है तो आप इसके जगा slow release bond meal का भी इस्तिमाल कर सकते है D.A.P. यहाँ पर avoid की जाएगी क्योंकि D.A.P. के अंदर जो nitrogen है वो भी रहता है तो इसलिए इस पादे को phosphorus फीड किराएगा इस तरह से इसके चारों तरफ में लगबग ये 2-3 ग्राम जो single super phosphate है वो डाल दूँगा और दूसरी जो चीज़ यहाँ पर मैं apply करने वाला हूँ वो है potassium of Murat of Potash ये potassium का rich source है Murat of Potash, Red Potash भी इसको बोलते हैं इसका एक ग्राम अगर आपके पास ये दोनों चीज़े अवेलेबल ना हो तो आप NPK 0.52 इसली अवेलेबल रहता है सीड शॉप पर 0.52 0.52 और 34 इस तरह से जो ratio रहती है उसके अंदर nitrogen नहीं रहता तो उसका भी आप spray कर सकते हैं या पानी में dissolve करके दो ग्राम पर लिटर इस तरह से आप dissolve करके आप इसको दे सकते हैं तो बस दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही जल्दी इस पौदे की जो अपडेट रहेगी आपके साथ शेर करूँगा तब तक के लिए बाई हैपी गार्णिंग टेक क्यर